नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope सब ठीक होंगे। pregnancy का नौवां महीना चल रहा है, यानी कि अब आपको लेबर पेन कभी भी शुरू हो सकता है, कभी भी आपकी डिलीवरी हो सकती है। ऐसे में जो पहली बार बेबी को डिलीवर करने वाली है, उनके मन में डर, घबराहट रहती है नॉर्मल डिलीवरी के प्रोसेस को लेकर कि दर्द बहुत ज़्यादा होता है, वजाइना में चीरा लगाया जाता है, सुन नहीं करते हैं, पॉटी निकल जाती है और कैसे पुश करना है, कितने पुश में हमारा बच्चा निकल जाता है। इतने सारे डाउट्स आप लोगों के मन में भी हैं, तो सारे के सारी बातें, सारी अफवाहें, सारा डर आज की इस वीडियो में आपका निकलने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को हम शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है, चैनल में हमारे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलें। लेबर रूम में कब जाती हैं फ्रेंड? जैसे ही आपको पेन आता है आप हॉस्पिटल जाती हैं, तुरंत से आपको लेबर रूम में नहीं लेकर जाते हैं। सबसे पहले डॉक्टर्स द्वारा आपके कुछ इंपॉर्टेंट टेस्ट किए जाते हैं, जिनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टेस्ट होता है फिंगर टेस्ट। ये फिंगर टेस्ट आपको तीन से चार बार किया जा सकता है, ये मशीन द्वारा नहीं होता है। इस टेस्ट में डॉक्टर्स अपने जो फिंगर्स आपके वजाइना में इंसर्ट करते हैं, देखा जाता है कि आपके बच्चेदानी का मुंह कितना खुला, आठ से दस सेंटीमीटर जैसे ही बच्चेदानी का मुंह खुल जाता है आप लेबर रूम में जाती हैं। और कहा जाता है कि दर्द बहुत ज़्यादा होता है, तो फ्रेंड दर्द इतना होता है जितना एक माँ अपने बच्चे को इस दुनिया में लाने के लिए सहन कर सकती है। सभी महिलाओं को दर्द सेम होता है, किसी को डिफरेंट नहीं होता है। बस ये रहता है कि किसी महिला की डिलीवरी दो से तीन घंटे में हो जाती है, किसी महिला की डिलीवरी चौबीस से पच्चीस घंटे का दर्द सहन करने के बाद होती है। तो इस कंडीशन में जिनकी डिलीवरी जल्दी होती है वो कहती हैं कि कम दर्द में बच्चा होता है, लेबर पेन कम होता है, और जिन्हें डिलीवरी चौबीस से पच्चीस घंटे का दर्द सहन करने के बाद होती है वो आपको कहेंगे कि दर्द बहुत ज़्यादा होता है। नेक्स्ट बात आती है वजाइना के हेयर्स। अगर आपने रिमूव किए हैं वेल एंड गुड, नहीं किए हैं तो हॉस्पिटल के स्टाफ द्वारा वजाइना के हेयर्स रिमूव करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। अब आप लेबर रूम में जाती हैं, आठ से दस सेंटीमीटर बच्चेदानी का मुंह खुल चुका है। जैसे ही आपको बेड में लेटाया जाता है आपको पुश नहीं करना है। डॉक्टर्स जब आपको बोलें तब आपको पुश करना होता है। पेन्स के दौरान आपको पुश कैसे करना है, लंबी सांसें ऊपर को लेनी है और नीचे को लंबी सांसें छोड़नी है। लेकिन पुश आपको कब करना है, जब आपको पेन आता है। ये प्रोसेस डॉक्टर जब आपको बोलें तब आपको अपनाना है। इस कंडीशन में आठ से दस सेंटीमीटर में हार्डली आपका बच्चा बाहर आ जाता है। जैसे ही डॉक्टर्स को बच्चे का सिर नजर आता है, ठीक है, तो डॉक्टर्स बच्चे की सेफ्टी के लिए, ठीक है, अगर आपका बच्चा हेल्दी है, बच्चे के गले में एक गर्भनाल लिपटी हुई है, हमने पहली बार आप बेबी को डिलीवर कर रही हैं, में आपको चीरा लग सकता है फ्रेंड, 80% महिलाओं को चीरा लगता है। जी हाँ फ्रेंड्स, चीरा लगाते समय सुन किया जाता है, ठीक है। आप डरे ना, घबराए ना, आपको चीरे का पता नहीं चलता है। उस दौरान दर्द आपको इतना फील होता है कि आपको चीरे का पता नहीं चलता है। और डॉक्टर जब आपको स्टिच करते हैं उस दौरान भी आपको स्टिचेस का पता नहीं चलता है। तो आपको सुन को लेकर डरना नहीं है, घबराना नहीं है। मेरे पास काफ़ी कमेंट्स आते हैं कि मैम हमें सुन नहीं किया जाता है, लेकिन कुछ कमेंट्स ऐसे भी आते हैं फ्रेंड्स जो बो, जो बोलते हैं कि हमें गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, प्राइवेट हॉस्पिटल में सुन किया गया था, उसके बाद हमें चीरा लगाया गया था। तो आप डरे ना जो आपको बोलते हैं कि सुन नहीं किया जाता है। चीरा आपको लग जाता है, उसके दो से तीन पुश में ही आपका बच्चा बाहर आ जाता है, ठीक है। तो इसको लेकर आप टेंशन फ्री हो जाइए फ्रेंड, टेंशन फ्री। बाकी बात आती है सूसू और पॉटी। सूसू निकलना फ्रेंड नॉर्मल बात है, क्योंकि आपकी बॉडी में काम होता रहता है, ब्लैडर भरता रहेगा और सूसू आपका निकल सकता है। रही बात पॉटी की, अगर पॉटी आपकी निकलती है तो बच्चे को इन्फेक्शन हो सकता है, ठीक है। इस कंडीशन में डॉक्टर्स क्या करते हैं, पहले ही आपका पेट साफ करा देते हैं कि बच्चे को इन्फेक्शन ना हो और आपकी आंतें खाली रहेंगी तो बच्चा ईजिली बाहर को मूव ऑन कर पाएगा, आपको ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना पड़ेगा। तो आपको इस चीज़ को लेकर टेंशन फ्री रहना है कि पॉटी निकल जाती है, सूसू निकल जाती है। वैसे भी अगर निकल गई है तो नॉर्मल बात है। बाकी कुछ लोग ये भी डराते हैं कि सरकारी हॉस्पिटल में डॉक्टर्स काफ़ी डांटते हैं हमें अगर हम चिल्लाते हैं या हमारी सूसू पॉटी निकल जाए तो फ्रेंड्स तो फ्रेंड ऐसा नहीं होता है, ठीक है। आप ऐसा तो है नहीं कि आप बहुत ज़्यादा चिल्लाएंगी, दर्द आपको हो रहा है, ठीक है। तो डॉक्टर्स भी इस चीज़ को समझते हैं, लेकिन काफ़ी महिलाएं ऐसी होती हैं जो आपको डरा देती हैं, ठीक है। उनके साथ अगर नेगेटिव हुआ है तो वो नेगेटिव बातें आपके साथ शेयर करती हैं, लेकिन पॉजिटिव कोई भी नहीं बताता है। तो टेंशन मत लीजिए फ्रेंड, वो डॉक्टर्स जो हैं वो आपके बच्चे को इस दुनिया में लाने के लिए, आपकी भलाई के लिए आपको बोलते हैं। तो आप टेंशन ना लें, नॉर्मल डिलीवरी आपकी हो रही है तो नॉर्मल डिलीवरी आप ज़रूर करवाएं।